Yamaha मोटर इंडिया ने एक maxi Scooter रिवील करा है अपने कैंपेन में, जिसका नाम है Yamaha Nmax 155। ये जो maxi Scooter है ये काफ़ी प्रैक्टिकल होने वाला है इंडियन मार्केट के लिए। आपको इसमें स्टोरेज ज़्यादा मिलने वाली है, कंफर्ट ज़्यादा मिलने वाला है और जो माइलेज होगा वो भी आपको थोड़ा सा ज़्यादा मिलेगा इसमें कंपैरिजन में एरोक्स से, क्योंकि ये जो स्कूटर है ये नॉर्मल राइड के लिए बना है। हमारा जो एरोक्स है वो थोड़ा सा परफॉर्मेंस ओरिएंटेड है। Yamaha ने इसको कॉल ऑफ द ब्लू 4.0 में रिवील करा है, जिसमें Yamaha XSR और टेनरे भी है। XSR को लेकर मैंने एक वीडियो बना दी है, ऊपर आपको लिंक मिल जाएगा। फिलहाल मैं आपको बताने वाला हूँ Yamaha का जो Nmax scooter है वो इंडियन मार्केट में कब तक लॉन्च होने वाला है, क्या क्या फीचर्स आपको मिलने वाले हैं स्कूटर में और इसका जो प्राइस है वो लॉन्च होने पर क्या रखा जाएगा। तो अगर आप आने वाले टाइम में किसी न्यू स्कूटर को या बाइक को परचेज करने वाले हो देन मेक श्योर आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना और इस वीडियो का लाइक है मैं वन फिफ्टी लैक्स का आईना होपफुली आप जल्दी से करवा दोगे। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट कर लेते हैं आज की इस वीडियो को। Yamaha Nmax में आपको सेम इंजन मिलने वाला है जो Yamaha Aerox में है और वही सेम इंजन Yamaha MT-15 और R15 में भी यूज़ करा जाता है। इसीलिए जो है इंडियन मार्केट में काफ़ी सारे लोग इसके लॉन्च होने का वेट कर रहे हैं। Yamaha Nmax में आपको मिलेगी 15 bhp की पावर 8000 RPM पर और स्कूटर में टॉर्क होगा 14.4 न्यूटन मीटर का 6000 RPM पर। तो जो स्कूटर में परफॉर्मेंस है वो आपको सेम मिलेगी जो Yamaha Aerox में आपको मिलती है, लेकिन जो कंफर्ट है, प्रैक्टिकलिटी है वो आपको Nmax में बेटर मिलने वाली है। Yamaha Nmax जो है वो एक प्रॉपर Maxi Scooter है। तो जो maxi scooters होते हैं ना वो कंफर्ट के लिए जाने जाते हैं। तो फीचर्स में आपको स्कूटर में मिलेगा सिंगल एबीएस आप सभी की सेफ्टी के लिए, इसमें आपको नेविगेशन सपोर्ट मिलेगा, स्कूटर में कीलेस फंक्शन होगा और आपको इसमें फुल्ली डिजिटल कंसोल मिलेगा जिसमें आपको सारे फंक्शन शो हो जाएंगे। और सस्पेंशन में इसके फ्रंट पार्ट में होंगे टेलीस्कोपिक फोक और रियर पार्ट में होंगे ट्विन शॉक अब्जॉर्बर और टायर जो है वो आपको इसमें सेम Yamaha Aerox वाले मिलने वाले हैं जो रेडियल होंगे। और लाइट्स में आपको सभी पार्ट्स में एलईडी लाइट्स मिलेगी। और डायमेंशन में स्कूटर का वेट है 127 केजी का, 765 mm की आपको इसमें सीट हाइट मिलेगी जो बिल्कुल कंफर्टेबल रहेगी शॉर्ट राइडर के लिए। और इसमें आपको मिलेगी 6.6 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी और ये स्कूटर आपको 40 से 45 के एम का माइलेज दे देगा बड़े आराम से। तो अगर आप कोई ऐसा स्कूटर लेने का प्लान कर रहे हो जिससे आप डेली राइड्स भी कर पाओ, साथ ही साथ आपकी लॉन्ग राइड्स भी निकल जाए और जो परफॉर्मेंस है, स्टोरेज है वो आपको डिसेंट इनफ मिल जाए स्कूटर में, देन आप इसके लॉन्च होने का वेट कर सकते हो। बाकी बात करें हम लॉन्च डेट की, तो ये स्कूटर आपको 2025 के मार्केट में देखने को मिलेगा। एक्सपेक्टेड ये 2025 के फर्स्ट क्वार्टर में लॉन्च हो सकता है और लॉन्च होने पर इसका प्राइस रखा जाएगा 1,20,000 से 1,30,000 के एक्स शोरूम प्राइस पर। तो ये थी आज की वीडियो इंडियन टू मार्केट में लॉन्च होने वाले Yamaha Nmax के बारे में। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और मुझे नीचे कमेंट करके बताना मत भूलना कि आप में से कितने लोग हैं जो इसके लॉन्च होने का वेट कर रहे हैं और आने वाले टाइम में इसको परचेज करने वाले हैं। बाकी अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो यार सब्सक्राइब जरूर कर लो आगे भी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए, और नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो बस यार दोस्तों आज के लिए इतना ही, बाकी कल दोबारा से मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ में।